सबको पता है कि विगत दिनों में गाली गलौज वाले लोग काफ़ी चर्चा में हैं और चर्चा इसलिए सबसे ज़्यादा हो रही है क्योंकि बग्गी और बग्गी के भाइयों के बारे में, मम्मी के बारे में और ख़ासकर बग्गी के बारे में कोई कसर नहीं छोड़ी गई है, इतना ज़्यादा बोला गया है। मज़ेदार बात यह है कि बग्गा के कान पे जू तक नहीं रेंग रही है हुँ? और उससे रिलेटेड आज एक कमेंट मुझे बग्गा के वीडियो पे मिल गया। उस कमेंट में कुछ ऐसी सच्चाई लिखी थी जो कि उम्मीद करती हूँ कि बग्गा की बहन ने ज़रूर पढ़ा हो, खासकर बड़ी वाली नौटंकीबाज जलनखोर जो प्रचार करती है उस चैनल का। हालांकि प्रमोशन में छोटी ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी है, उसने भी भर भर के इस चैनल को प्रमोट किया है, कई बार किया है। हम्म लाइव करने वाले फरिश्ते पर इतना खुलकर उसने कभी नहीं करा जितना झूठियंका ने करा। झूठियंका ने तो बाकायदा लाइव भी सुनाई थी। हम्म लेकिन अब क्या होगा जब कुछ चीज़ें लोगों को सामने से समझ में आ जाएं। क्या लोग व्यूज़ के लिए इतना गिर गए हैं? हाँ जी, कुछ लोग मान रहे हैं कि ये सारी फैमिली मिली हुई है, क्योंकि अगर मिली ना हुई होती तो जहाँ पर ये लोग स्ट्राइक दे दे के किसी का पूरा चैनल उड़ा देते हैं। याद है मुझे, इसी बग्गे ने पूरा का पूरा मेरा चैनल उड़ा दिया था पांच strike दे के, वो पिछले साल की बात है, है ना। और जैसे इनके ये हैं, क्या बोलते हैं भाई साहब, इनको फरिश्ते बोलने का तो मन नहीं करता है, तो जो भी समझना है समझ लीजिए। इस प्रकार की भाषा ना मैंने कभी यूज़ करी है और ना ही मैं कर पाऊँगी। मेरे चैनल पर इनके वीडियोस में जो दिखता था वही बात की जाती थी, आज भी वही की जाती है। इनकी चालाकियाँ और इनकी जो भी षड्यंत्र होते हैं, तो उस टाइम तो पांच strike दे के मेरे चैनल को उड़ा दिया गया था। और आज जिस प्रकार से इनकी वाइफ के लिए जिस प्रकार से बखान हो रहा है, वो भी फ़ोटो यूज़ कर करके, वाह बग्गे वाह। इससे साबित होता है कि तुम भाई वाकई स्पाइनलेस इंसान हो भाई, तुमको ना सही लोग समझते हैं। स्टैंड लेना होता अभी आपको, आपने स्टैंड नहीं लिया। हम्म इससे साबित होता है कि तुम व्यूज़ के लिए, मतलब अगर तुम्हारी बीवी को भी कोई कुछ भी बोले, मतलब इस हद तक, वीडियो के बेस पे तो दूसरी बात है, पर्सनल लेवल पे बटाला ये वो चंडीगढ़, न जानी कैसी कैसी बात है जो कि सबने सुनी है। इस बंदे ने उस बारे में एक सिंगल टाइम स्टैंड नहीं लिया। तो हे एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। कुनबा वासियों में इस समय ना बहुत सारी बातें चर्चा में हैं, खासकर मम्मी जी का रोना कि मम्मी जी अक्सर क्यों रोती हैं और बड़ी के साथ होती हैं तभी क्यों रोती हैं, है ना। इसके अलावा जो चर्चा में है वो है बग्गी के पापा की हालत। क्या उनकी जो हालत हुई है इस समय, वो क्या इन सब के क्रियाक्रम की वजह से हुई, नौटंकी ड्रामा की वजह से हुई? क्योंकि जो वीडियोस में दिख रहा है, ये खुद बोलती हैं कि आप जो देखते हो वैसा नहीं होता। मैडम हेलो, जो आप दिखाते हैं ना वही लोग देखते हैं, क्योंकि आपने बोला था हम जो दिखाना चाहते हैं वही दिखाते हैं, तो जो आप दिखाना चाहते हैं वही लोग देख रहे हैं, तो फिर गलत कैसे हो सकते हैं लोग? मतलब आप कहीं ना कहीं आपका इंटेंशन वही होता है। मम्मी जी का रोना वाला चेहरा आप क्यों दिखाती हैं? लोगों से क्यों पूछती हैं कि पता नहीं मम्मी को क्या हो गया है, मम्मी कुछ बता भी नहीं रही हैं। ये सारी चीज़ें सब्सक्राइबर्स को क्यों दिखानी है? मम्मी जी का जो भी कंसर्न है, जो भी दुख है, ऑफ कैमरा आप उसको सेटल करिए, संपत्ति जी से कंसोल करिए, जो करना है वो करिए, लेकिन जानबूझ के आप वो दिखाना चाहती हैं ना। फिर अगर लोग कहते हैं कि मम्मी जी क्यों रो रही हैं या फिर तुम दोनों सांड जैसे घूम रहे हो, कुछ नहीं कर रहे हो, मम्मी जी पूरा लगी पड़ी रहती हैं सुबह से लेके शाम तक, हम्म तो भाई जो तुम दिखाना चाह रहे हो वही लोग देख रहे हैं, उसी के रिगार्डिंग लोग बोल रहे हैं, और आप किसी का मुंह नहीं बंद कर सकते, क्योंकि अभिव्यक्ति की आज़ादी उनको भी यूट्यूब ने उनको कमेंट सेक्शन दिया है, इसलिए लोग बोलते हैं। फिर ये झूठियंका बोलती है पता नहीं कौन से लोग हैं, अपने घर वाले लोगों को क्या हाल करते होंगे, कैसे उनको जीने देते होंगे। मैडम आप सोशल मीडिया से चली जाइए, आपके पर्सनल लाइफ में कोई बोलने नहीं आएगा आपके घर में। ऑफ कोर्स आपने पब्लिक कर रखी हैं जो चीज़ें, उसी के बारे में लोग बोलते हैं, क्योंकि उनको पूरा राइट है, अपना टाइम देते हैं, अपना डेटा खर्च करते हैं, आपको देखते हैं। और तीसरी बात तीसरी बात जो आजकल चर्चा में चल रही है वो है बग्गी का किस प्रकार से यहाँ पर मजाक बनाया गया है, गंदे लेवल का। वीडियो के बेस पे जो बातें होती हैं, जो डांट लगती, जो फटकार सब्सक्राइबर्स देते हैं, वो दूसरी चीज़ है, पर इस प्रकार से गिर जाना, इस प्रकार से मतलब धूर्त इंसान भी ना करेगा जितना फरिश्ते लोग कर रहे हैं। तो इस चीज़ पे उन्होंने कोई स्टैंड क्यों नहीं लिया? और बहुत सही बात है, एक जेन्युइन सब्सक्राइबर पहुंच गया बग्गे के पास। दीपक एंड आंचल, आपकी बहन के लिए खड़े हुआ, हाँ आपकी बहन के लिए खड़ा हुआ सपोर्टर चैनल, जो गंदा अड्डा है <laughs> उसका नाम यही है, गंदा गंदा अड्डा, आप दोनों की धज्जियां उड़ा रहा है, खासकर आपकी वाइफ के बारे में, हुँ? मम्मी और फैमिली के बारे में उल्टा सुल्टा बोल रहा है बग्गी के, है ना। वो चैनल <laughs> आपकी जो है मम्मी उनको थैंक यू थैंक यू करती हैं, नाम लेकर थैंक यू बोलती हैं, और आपकी दोनों बहनें जानती हैं, फिर भी चुप हैं। और आपकी बड़ी बहन ने तो उनका प्रमोशन भी किया है कई बार। हम्म बग्गा तुम्हारा स्टैंड कहाँ गया? हम्म जब वाइफ की इंसल्ट करवा रही वो भी इस गंदे लेवल पे, आपकी माँ और आपकी सिस्टर, तो आपने क्यों कोई स्टैंड नहीं लिया? परेतिन के टाइम तो बहुत स्टैंड लेते थे तुम, और अब आपकी वाइफ की जब बारी आई तो स्टैंड सही में कहाँ चला गया है? एक बार बोल देते तब तो तुम अपने कागजी जीजा को बोलने आ जाते थे।
और एक टाइम पे तुमने सबको स्ट्राइक दी थी, मेरे को तो सबसे ज़्यादा दी थी, चैनल ही उड़ा दिया था, है ना। तब तुम इतना ज़्यादा स्टैंड ले रहे थे, है ना, जो कि वीडियो के बेस पे बातें होती थी और कभी गंद नहीं होती थी, ठीक है। बातें करना सबका अधिकार है इस देश में, पक्ष विपक्ष योगी मोदी को भी नहीं छोड़ता है। आप कौन हैं? आप सोशल मीडिया पे हैं तो बातें होंगी, आपके घर में कोई नहीं बोलने आएगा। तो आपको यहाँ स्टैंड लेना चाहिए था, आपका कहाँ गया स्टैंड? या फिर आप में भी जलनखोरी ही भरी थी, हैं? सिर्फ दिखावे के लिए मैं साथ खड़ा हूँ फलना ढिमका, इस लेवल की बातें। और <laughs> शर्म की बात यह है कि आपकी बड़ी बहन प्रचार प्रसार करती है, मम्मी जी thank you बोलती हैं, गंदे अड्डे के बारे में thank you so much बोलती हैं, नाम लेके बोलती हैं, जो गंदा अड्डा है उसकी जो संचालिका है उनका नाम लेके बोलती हैं। फिर मम्मी जी किस वजह से आप रो रही हैं बताइए? आपको बताना नहीं तो फिर यहाँ पर आंसू मत बहाइए, और अगर बहा रही हैं तो वजह बता दीजिए। ऐसा कौन सा दुख है जो आप बता नहीं पा रही हैं? इससे पहले भी कई दिवाली आई हैं, इससे पहले भी पापा जी की याद आई है, क्योंकि ना जाने कितने साल हो गए पापा जी को गए हुए, और इनका सबका कहना है कि दिवाली के टाइम ही पापा जी गए थे, इसलिए मम्मी इमोशनल हो रही। कई बार झूठियंका बोलती हैं कि मैं जाने वाली हूँ इसलिए मम्मी इमोशनल हो रही हैं। कई बार जो है परेतिन ऊपर का काम करा रही है इसलिए मम्मी इमोशनल हो रही हैं, इसलिए मम्मी रो रही हैं। अरे मम्मी की रोने की असली वजह क्या है भाई? पहले तुम लोग डिसाइड कर लो कि असली वजह है क्या, क्योंकि झूठ के ऊपर झूठ बोले जा रहे हो, शर्म आ नहीं रही है। तो बहुत सही इन्होंने लिखा कि तुमने तो बहुत इस जो है स्टैंड लिया था, अब आपकी बीवी के लिए स्टैंड क्यों नहीं ले रहे हो? उसकी फैमिली को क्या क्या महसूस करवाया जा रहा है, हैं? लेकिन तुम्हारी बहन के जो सपोर्टर्स हैं, तुम्हारी बहन को एक एक बात पर, तुम्हारी बहन एक एक बात पहुंचा रही है, तुम्हारी वाइफ को गलत गलत प्रमोट करवा रही है, तुम्हारा स्टैंड गायब हो गया, स्पाइनलेस। जी हाँ, और तमाम लोगों ने इस कमेंट को लाइक किया है। तो अब बग्गे तुम्हें थोड़ा तो सोचना चाहिए, दिखावा ही कर देते हैं, लेकिन आपने यहाँ दिखावा नहीं किया, ये दर्शाता है कि आप भी इस चीज़ में शामिल हैं। थोड़ा शर्म करिए, बस मैं यही कहना चाहूँगी, ज़्यादा नहीं कहना चाहूँगी, क्योंकि बेशर्मी की अब हद हो रखी है और ये हद किस प्रकार से धीरे धीरे जा रही है आप सबको पता है। हुँ? जो लोग ब्लॉगिंग नहीं करते होंगे उनको तो हेल्प मिलती नहीं होगी, मतलब कुछ भी करोगे व्यूज़ के लिए उसके बाद इस प्रकार की सफाई दोगे। ये डॉक्टर वाली बात को लेकर है कि एक डॉक्टर ने जो है मेरे को भाई अब उस पर सफाई मत ही देना, क्योंकि लोग बहुत ही आग बबूला हो चुके हैं। सबको पता है कि तुम वहाँ पर वीडियो ना बना के जिस कमरे में रुके थे वहाँ पर भी जानकारी हेल्थ अपडेट दे सकते थे ससुर जी की, लेकिन तुमने वहीं पर बोला। हम्म खैर इस बात को छोड़ देते हैं। मेरी बात अभी भी वही है कि कहाँ गया आपकी बीवी के लिए प्यार, कहाँ गया उस घर के बेटे बनते हो ना, दामाद नहीं बेटे। हम्म तो उनकी माँ जो कि उनका सोशल मीडिया से कोई लेना देना नहीं, तुम्हारे वीडियोस में आ जाती हैं, ठीक। वो लड़के, उन लड़कों को क्या क्या बोला जा रहा है लड़की घुमाने और दुनियादारी के बारे में। हम्म आपके साले साहब एक तरीके से आपके छोटे भाई हुए ना, जो आप उस घर के बेटे हो, दामाद नहीं। हम्म तो ना ही आप अपनी बीवी के लिए स्टैंड ले रहे हो। और शर्म करो ये कि इस समय कितना कठिन टाइम चल रहा है, क्या उनकी माँ घर में अकेली होगी जो कि सोशल मीडिया से जुड़ी हैं, कहीं ना कहीं वो सुनती रहती हैं सारी चीज़ें, उनको कितना बैड फील हो रहा होगा। उधर के रिश्तेदार लोग क्या सोच रहे होंगे, क्योंकि वो लोग भी सब कुछ देखते हैं, सबके वीडियोस देखते हैं। तो यहाँ पर ना कभी कभी अपना स्टैंड दिखाना पड़ता है, जो कि कहीं भी नहीं दिखा। और कहीं ना कहीं बग्गी के मुंह पे जो बारह बजे रहते हैं, अभी उसने पहले दिन ये भी बोला था कि बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, मैं आपको बता नहीं सकती, लेकिन फिर बाद में ऐसी चीज़ें हुई ना कि भाई उसने भी ना, इन लोगों ने जो भी किया हो, जैसे भी कहलवाया हो, तो अभी वो दूसरी बातों पे अडिग रहती है, अपने घर परिवार को लेकर बात करती, पापा की हेल्थ को लेकर बात करती, इधर की कोई बात ही नहीं करती। तो शर्म कर लो थोड़ा सा बग्गे तुम, और बेशर्मों को का ही बोलूँ जो तुम्हारी दोनों बहनें हैं। ऐसे लोगों को प्रमोट कर रहे हो जो आपके घर के लोगों को ही छीछा लेदर मचा रहे हैं। उनके घर लोग के लोग मतलब कोई दूर की नहीं, उस समय तो उनके पास कठिन टाइम चल रहा है, उसके पापा हॉस्पिटल में हैं, उसके बावजूद नहीं सोच रहे हो कि मम्मी जी को कितना टेंशन हो रहा होगा। तो थोड़ी शर्म कर लो, बस मैं यही बताना चाहती हूँ। और बहुत अच्छा किया जिसने भी ये कमेंट करा है, इनको जो लिखा है ये। फिर वीडियो बना ली, सब कुछ पैसा ही होता है, और फिर से सफाई देने आ गया। यार फिर भी आपका ब्लॉग नहीं डालना चाहिए, आप सफाई कितना भी दे लो। लगातार बार बार बस यही बातें लिखी जा रही हैं। बड़ी ने आज एक बहुत ही चालाकी करी है। कल उसने जो खटिया वाला, वो उनका ये होता है ना कि सुबह सुबह बैठ के या फिर शाम को वीडियो वहीं से शुरू करना है उसी फोल्डिंग से, तो कल उनका वो चल नहीं पाया। भाई मैडम ने कोशिश तो बड़ी करी थी, लेकिन व्यूज आके ठप हो गए, क्योंकि अब लोग उनकी चालबाजियों में नहीं आने वाले। विगत दिनों में बहुत सारी कंट्रोवर्सीज करी, बहुत सारे मनमुटाव दिखाने की कोशिश करी। अब उनके पास एक ही हथियार है, मम्मी जी।
दोस्तों, मैंने कल भी पूछा था कि ऐसी कौन सी वजह है जो मम्मी जी का रोना ख़त्म ही नहीं हो रहा है। ऐसा तो नहीं कि पिछली ही दिवाली को अंकल जी चले गए दूर, नहीं ना, बहुत पहले गए। और हर दिवाली में हमने इनके वीडियोस देखे हैं, इस प्रकार का मम्मी जी का रवैया कभी नहीं होता था। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो ये बार बार जिक्र करते हैं लेकिन पूरी बात नहीं बता रही हैं और चाह रही हैं कि जनता उससे कुछ ना कुछ अपना दिमाग लगा ले, अपने दिमाग में कुछ ना कुछ बातें डाल ले जनता, ये चाह रही हैं। लेकिन जनता वो उस पॉइंट तक पहुंच नहीं पा रही है और जब तक उस पॉइंट तक पहुंचेगी नहीं, दीदी ऐसे ही मम्मी जी का क्लोजअप शॉट दिखाती रहेंगी कि दोस्तों देखिए मम्मी जी रो रही हैं लेकिन बता भी नहीं रही मम्मी जी को क्या हुआ है, पता नहीं, मम्मी क्यों रो रही हो, मम्मी क्यों रो रही हो, हुँ? ये चलता रहेगा। तो ये जान लीजिए दोस्तों कि भाई कठिन टाइम ज़रूर है बग्गी के लिए। होपफुली बग्गी इन सारी चीज़ों को, चालाकियों को समझे। I know कि ये रिश्ता घर का है, खास है, तो बस जैसे उन डिस्टेंस कर लेते हैं, तुम भी अपना एक डिस्टेंस वाली लाइन खींच दो, क्योंकि हर चीज़ के एक हद होती है, एक लिमिट होती है, एक बाउंड्री होती है। और जब ऐसे लोग हों तो भैया एक बाउंड्री खड़ी ही कर लेनी चाहिए। जैसे वो दिखावटी रिश्ता बनाते हैं वैसे रख लो, ठीक है आए हो, ठीक है खाना पानी हाल चाल ठीक है, बाकी वो वैसा वाला रिश्ता प्यार मोहब्बत वाला बॉन्ड वाला उसके लायक ही नहीं है। और ना ही ऐसे लोगों से आप उम्मीद कर सकते हो कि आपका रिश्ता निभाएंगे, प्यार मोहब्बत या बॉन्ड। सेम चीज़ें कर रहे हैं। जब ankush agnihotri और परेतिन जी का रिश्ता डगमगा रहा था तो कुछ लोग ऐसे ही कर रहे थे, वही चीज़ें सेम अब बग्गी और बग्गा के रिश्ते को लेकर की जा रही हैं। उसके बारे में इस प्रकार की बातें करने का आप सीधा सीधा मतलब है, आप समझ जाओ कि बस किसी न किसी तरीके से इन दोनों बहनें को सिर्फ एक ही मोटिव है कि बग्गी इनकी दासी बन के रहे, और दासी बन के नहीं रहेगी, हमारे हिसाब से नहीं चलेगी, तो हम भैया तेरे लिए ऐसे ही वहाँ से लाइव करवाएंगे, उनका प्रचार प्रसार करेंगे। और प्रचार प्रसार देखिए, इतना कोई मूर्ख नहीं होता है, सब समझ गए हैं कि उस टाइम जानबूझ के क्यों प्रचार प्रसार किया गया था। हम्म इसीलिए कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा जनता वहाँ पहुँचे। और भाभी के बारे में हमने तो कुछ बोला नहीं, हमने तो बस सीढ़ी लगाई, आप उस वो जगह पे चढ़ जाइए और वहाँ पे सुन लीजिए कि हमारी भाभी कैसी है, हैं परिवार में वाली नहीं है, वो ऐसे ऐसे रहने वाली है, है ना। वैसे खुद मैडम ने कितना संभाला है हम सब ने देखा है, किस लेवल पे संभाला है ये भी हमने देखा है। तो वैसे तो उनका एक ही शिकार रहता है, बीच बीच में कभी बड़कन्नी पे भी आ जाया करती थी। इसी मम्मी जी को भी, जो है मम्मी जी रो रही हैं, इनको भी परेतिन जब वो बोली थी कि ननंद भाभी वाले वीडियो नहीं बनने चाहिए, उस टाइम इनका जो टारगेट मम्मी जी भी थी कि मम्मी जी तो भाई नीचे जाके जम के बैठ गए, बेटी को अकेला छोड़ दी हैं।
तो उस टाइम मम्मी जी को भी यही फरिश्ते गरियाते थे, लेकिन जब से दीदी ने प्रमोशन कर दिया है तब से सिर्फ और सिर्फ भाभी जी और भाभी जी की पूरी फैमिली को टारगेट किया जा रहा है। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। हम्म, तो अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में। होपफुली ये दिवाली आपकी अच्छी जाए। और दिवाली में बम पटाखे तो कुनबावासी छोड़ ही रहे हैं, वो भी झूठ फरेब जलन के, है ना। ज्वालामुखी फट रही है। सोचो छुटकन्नी को बेचारी को टाइम ही नहीं मिल रहा है ब्लॉगिंग करने का, दिवाली में इतना बिजी है। हुँ? हो सकता है शाम तक आ जाए, फिलहाल अभी तक तो ऐसा कोई वीडियो नहीं आया है। तो जलनखोर दोनों लगी होंगी कुछ ना कुछ गिट्टियाँ। कहती नहीं है कि हम सारा काम कर लेते हैं फिर इसी खटिया बैठ के गप मारते हैं। हम तो थोड़ा सा देखते हैं इनका गप काहे पे कैमरा में। सोचो ऑफ कैमरा वहाँ पे कितनी प्लानिंग प्लॉटिंग चल रही होगी, हैं। बस दोस्तों मम्मी जी का रोना क्यों है आपके हिसाब से उचित शब्दों में ज़रूर बखान कीजिएगा। और बग्गा का स्टैंड क्या तेल लेने गया, इस बारे में भी ज़रूर से ज़रूर बात कीजिएगा कि ये बग्गा पूरे पूरे चैनल को समाप्त कर सकता है। तमाम लोगों को उस टाइम भी एस के भैया हुआ करते थे। होपफुली आप तमाम लोगों ने उनका, वो इकलौते मेल इंसान थे जो इन दीदियों के बारे में बात करते थे, तो उनको भी स्ट्राइक दी गई थी, मतलब सारे लोगों को दी ही गई थी। बस एक तरफा से मेरे को बस पाँच आई थी क्योंकि मेरे को समाप्त करना था, बाकी लोगों को डराना था। तो बग्गे तुम्हारा स्टैंड गया कहाँ, बस मैं ये पूछना चाहती हूँ। बाकी आप लोग समझदार हैं, समझदार के लिए इशारा काफ़ी है। देखते हैं नया नौटंकी ड्रामा शाम तक क्या आता है या फिर कल तक क्या आता है। मैं भी आज सारे बिजी हूँ। अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।